Dear student, good morning. How are you all? Welcome to our today's class of Divine Public School. अभी हम जो चैप्टर पढ़ रहे थे वो थी हमारी कविता तारे। अब आपने जो कविता पढ़ी उसके बाद जो हम नेक्स्ट चैप्टर करेंगे हमारा चैप्टर सिक्स, उसके पहले आपको पेज नंबर थर्टी नाइन पर एक अजब गजब दुनिया के बारे में पढ़ते हैं या पढ़, आपको बताते हैं। क्या नाम है हमारा इस पेज नंबर थर्टी नाइन पे? अजब गजब दुनिया। इसमें पहला है, आप देखेंगे छींकते बंदर। आपने देखा है ऐसा कभी बंदर की छींकते हैं? पर अब देखिए इसमें आप भी मेरे साथ साथ बुक ओपन करेंगे, पेज नंबर थर्टी नाइन। हिमालय के पूर्वी इलाके में 200 से अधिक प्रजातियों की पहचान की गई है। इनमें से कुछ प्रजातियों के बारे में कई अजीबोगरीब बातें देखी गई है। कितनी प्रजातियां बताइए बच्चों? 200 से अधिक नई प्रजातियों के बारे में पता चला है। कहाँ पर पता चला है? हिमालय के पूर्वी इलाके में। इनमें से कुछ प्रजातियों के बारे में कई अजीबोगरीब बातें देखी गई है। अब वो कौन सी अजीबोगरीब बातें हैं आप देखिए। बंदर की एक ऐसी प्रजाति का पता चला है जो बारिश में पानी में भीगने पर इंसान की तरह छींकने लगते हैं। जैसे कि आप पानी में भीग जाते हैं, जब बारिश होती है और आप उसमें नहाते हैं तो फिर क्या होता है, छींकने लगते हैं ना, सर्दी हो जाती है। इसी तरह से ये बंदर भी पानी में भीगते हैं तो इन्हें छींकने लगते हैं। इससे बचने के लिए इस प्रजाति के बंदर बारिश के दिनों में अपने सिर को घुटनों में छिपा लेते हैं। और क्या करते हैं ये बंदर? बंदर तो बहुत समझदार है, पानी से भीगने के लिए क्या करते हैं ये अपने सिर को क्या घुटनों में छिपा लेते हैं। म्यांमार के जंगली क्षेत्र में रहने वाले लोग इसे चपटी नाक वाला बंदर या इसनबी भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? चपटी नाक वाला बंदर। अब देखिए बच्चों, इसकी नाक कैसी है? चपटी नाक। आप कहीं किसी फ्रेंड को चपटी नाक वाला बंदर तो नहीं चिढ़ाते? अगर चिढ़ाते हो तो उसे अब क्या कहेंगे? इसनबी। नहीं बच्चों, मैं मजाक कर रही थी आपको, पर ये इसनबी बंदर कहलाता है जिसकी नाक चपटी है। तो ये था हमारा छींकने वाला बंदर। अब इसके बाद हम देखते हैं सांप की तरह जमीन पर रेंगने वाली मछली। आपने देखी कभी सांप की तरह जमीन पर रेंगने वाली मछली? अभी तक तो हमने मछलियों को कहाँ देखा है, पानी में तैरते हुए। पर इसमें क्या है, ऐसी मछली है जो पानी में नहीं पर जमीन पर चलती है।
देखते हैं इसके बारे में। इसी रिपोर्ट में ज़मीन पर रेंगने वाली मछली मणिधर सांप जैसी दुर्बल प्रजाति का भी ज़िक्र है। मणिधर शब्द आया बच्चों, मणिधर होता है वो सांप जो अपने गले में मणि धारण करते हैं, यानी कि मणि रखते हैं, उसे कहते हैं मणिधर सांप। स्नेक हेड, इस फ़िश का नाम क्या है? स्नेक हेड। स्नेक हेड मछली चार दिनों तक ज़मीन पर सांप की तरह रेंग कर चल सकती है। देखा आपने कभी ऐसी मछली जो चार दिनों तक पानी में के बाहर तैर सकती है? अभी तक तो हम यही कविता पढ़ते थे, मछली जल की रानी है, जीवन इसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। पर ये मछली तो बाहर निकालने के बाद भी चार दिनों तक ज़मीन पर सांप की तरह रेंग कर चलती है। प्रकृति में नई प्रजातियों की संख्या काफ़ी है। तो बच्चों, ये इंटरेस्टिंग चैप्टर था, बस इसी समझने के लिए हमने पढ़ा था। एक तो चपटी नाक वाला बंदर जिसे कहते हैं स्नबी, और एक हमने पढ़ी है स्नेक हेड, ऐसी हेड जो मछली है और चार दिनों तक ज़मीन पर रेंग रेंग कर चलती है। तो आप भी इस चैप्टर को पढ़ेंगे, पेज नंबर थर्टी नाइन। इसके बाद बच्चों हम हमारा नया चैप्टर शुरू करेंगे। आज की वीडियो मैं यही ख़त्म कर रही हूँ, आप इस चैप्टर को पढ़ना। Thank you.